So Hello Friends, यहाँ पे आप सभी के लिए HyperOS 1.5 September के New Big Package Updates Rolling Out होने स्टार्ट हो चुके हैं इस वाली वीडियो में मैं आप सभी को शोक करने वाला हूँ कि कौन कौन से डिवाइसे में September Big Package के अपडेट्स यहाँ पे पुश हो चुके हैं और इसी के साथ यहाँ पे कौन कौन से डिवाइसे के लिए यह अपडेट समय देखने के लिए मिलने वाले हैं in the upcoming days So इसके रिकार्डिंग में आर्टिकल अपनी न्यू वेबसाट पे क्रियेट कर चुका हूँ जैसा कि आप चेकाउट कर सकते हैं इस वाली वेबसाट के लिए मैंने एक सेपरेट टेलिगम चैनल भी क्रियेट कर दिया है So आप इसको जोइन कर सकते हैं इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्चन में देखने के लिए मिल जाएगा So इसके रिगारिंग में पूरा आर्टिकल यहाँ पे क्रियेट कर चुका हूँ जैसा कि आप चेकाउट कर सकते हैं और यह वाली वेबसाट यहाँ पे प्रिवियस वेबसाट से और भी जादा ऑप्टिमाईज और इसका जो UI है वो भी हमें एकदम clean देखने के लिए मिल जाता है So यहाँ पे Xiaomi ने official updates को rolling out करना start कर दिया है HyperOS 1.5 के September big package updates के साथ सबसे पहले Xiaomi Pad 6 इसके लिए 150.1050 China Stable Update Xiaomi 14 Ultra के लिए 150.1150 Global Stable 150.1050 India Stable And 150.1250 Europe Stable Update यहाँ पे rolling out होने start हो चुके है और यह updates यहाँ पे normal users के लिए push कर दिये गए है And at the last Redmi and Redmi Note series में से अभी केवल Redmi 13R 5G 13C 5G China variant 150.2500 China Stable Update को ही देखने के लिए मिला है और इसी के साथ one more smartphone के लिए यहाँ पे roll out हो चुका है लेकिन वो MIUI 14 पर बेश है जिसका नाम है Redmi 10C MIUI 1450.750 India Stable Update बेटा टेस्टरस के लिए और यहाँ पे more Xiaomi devices के लिए यह अपडेट्स हमारे हमें देखने के लिए मिलने वाले हैं As an example, Xiaomi 14 Pro के लिए 1.0.50, 1.0.50 चैना Stable Update यहाँ पे ready हो चुका है और इस वाले अपडेट को September Security Patch के साथ यहाँ पे बहुती जल्द पुश्ट किया जाने वाला है तो क्या आप यहाँ पे September Big Package अपडेट के लिए excited है कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब और शियर जिरू से करके जाएं अगर आपको यहाँ पे HyperOS 1.5 की latest information सबसे पहले चाहिए तो क्योंकि यहाँ पे अलड़ी शौमी ने HyperOS 1.5 सेप्टेमबर के अपडेट को यहाँ पे पुश्ट कर दिया है